हेलो दोस्तों, मैं विनोद, मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं कोलकाता मेट्रो का ई पास कैसे बुकिंग करेंगे और डाउनलोड करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, कोलकाता मेट्रो की सेवाएं फिर से चालू हो चुकी है, लेकिन कुछ टर्म्स एंड कंडीशन के साथ। अगर आपको मेट्रो से कहीं जाना है तो सबसे पहले आपको ई पास बुकिंग करना पड़ेगा। ई पास आपको दिखाना पड़ेगा, साथ ही साथ आपके पास स्मार्ट कार्ड होना चाहिए। तो चलिए आज मैं हम लोग जानते हैं किस तरह से ई पास बुकिंग करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप ई पास बुक करेंगे कोलकाता मेट्रो का। सबसे पहले आप अपना गूगल का होम पेज खोल लीजिए। गूगल का होम पेज में आपको टाइप करना है pathadisha dot com slash metro, Pathdisha dot com slash metro करके आप सर्च कीजिए। करते हैं देखिएगा आपके स्क्रीन पर आएगा Pathdisha metro slot booking. Pathdisha metro slot booking पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही ये आपको Pathdisha metro स्लॉट बुकिंग का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चला जाएगा, जहां आप देख सकते हैं बुक स्लॉट विथ हाई और medium speed internet, book slot with slow speed internet. ये जिस तरह का आपका इंटरनेट का स्पीड है उस पर आप क्लिक कीजिए। एग्जाम्पल का तौर से मैं book slot with high and medium speed internet पर क्लिक कर रहा हूँ। बुक स्लॉट पर मैं यहाँ क्लिक किया। क्लिक करते ही आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन का राइट साइड का कॉर्नर में एक आइकॉन दिखाई पड़ रहा है, अप डाउन हो रहा है मैसेज का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप यहाँ देख सकते हैं Pathdisha metro, यहाँ पर welcome to Pathdisha metro एक चैट बॉक्स खुल जाता है पावर्ड बाय आईडी आइडिएशन। इसमें आपको फिलअप करना है। देखिए प्लीज़ इंटर योर नेम, आपका यहाँ पर नाम डालना, आपका जो नाम है वो नाम यहाँ पर आप डाल दीजिए। एग्जाम्पल का तौर से मैं अपना नाम डालता हूँ, मैंने अपना नाम डाल दिया। डालने के बाद इसको इंटर कीजिए। इंटर करते ही देखिए यहाँ पर चला आया। उसके बाद दिखा रहा है आपका यहाँ पर योर बोर्डिंग स्टेशन, आपका शुरुआती स्टेशन, मतलब आप कहाँ से यात्रा शुरू करना चाहते हैं। ये मेट्रो के सारे स्टेशन का नाम दिया है। एग्जाम्पल का तौर से मैं कवि सुभाष लेता हूँ। कवि सुभाष पर मैंने क्लिक किया। करने के बाद देखिए उसके बाद पूछता है प्लीज सेलेक्ट योर डेस्टिनेशन, आपका गंतव्य स्थान, आप कहाँ जाना चाहते हैं, जिस स्थान पर जाना चाहते हैं उस स्थान को आपको चूज करना है। एग्जाम्पल के तौर से मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ दमदम, तो मैंने दमदम को क्लिक किया। करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको दिखाएगा choose a time for your journey, आपके जर्नी का टाइम चूज करना है। ये जिस दिन आप बुक कीजिएगा उस दिन का डेट दिखाएगा और आपका टाइम 12 घंटा का भीतर में चूज करना है। एग्जाम्पल का तौर से मैं चूज कर रहा हूँ सेवन पी एम मैंने सेवन पी एम चूज़ कर लिया। देखिए उसके बाद बोला है check if booking is available और नॉट। अगर बुकिंग अवेलेबल है तो आपके पास यहाँ आ जाएगा, अगर अवेलेबल नहीं है, टिकट अगर मतलब बुकिंग का स्टेटस फुल हो चुका है, मतलब उनका कोटा जितना मेट्रो से यात्रा करना है उतना ई पास उन लोगों को इशू करना है, अगर वो फुल हो गया तो यहाँ पर आपको नहीं दिखाएगा। लेकिन अगर बुकिंग अवेलेबल है तो आपको यहाँ दिखाएगा बुकिंग इज अवेलेबल, कि booking is available, would you like to confirm and book, क्या आप कंफर्म करना चाहते हैं, बुक करना चाहते हैं। यहाँ पर देखिए नाम दिखाएगा, ओरिजिन, ओरिजिन कहाँ से जाना है, कवि सुभाष, उसके बाद कहाँ जा रहा हूँ, दमदम, उसके बाद बुकिंग टाइम मैंने डाल दिया, बुक एंड डाउनलोड, इसको क्या करना है, बुक एंड डाउनलोड पर क्लिक करना, आपका डेट दिखाएगा, आपका टाइम दिखाएगा, उसके बाद बार आ जाएगा। इस बार कोड को आपको दिखाना पड़ेगा मेट्रो में। मेट्रो में इन करते समय ये बार कोड ये आपको दिखाना पड़ेगा ई पास, उसके बाद इसको स्कैन किया जाएगा, करने के बाद ही आपको मेट्रो में इंटर करने के लिए दिया जाएगा। इसको आप आपको मोबाइल में सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद आप इसको क्या करना है, दिखाना है मेट्रो में जब जाइएगा और जाने के समय के दिखाकर आप भीतर इन कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको आपके पास मेट्रो का कार्ड होना चाहिए, स्मार्ट कार्ड होना चाहिए। तो दोस्तों आज आप जाने किस तरह से आप मेट्रो का ई पास बुक कर सकते हैं, किस तरह से आप मेट्रो का ई पास बुक करेंगे और यात्रा करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। धन्यवाद।